जी, डैश मस्तिष्क की संरचना तथा कृत्यों में विभेद का परिणाम होता है तनाव, पिछड़ापन, डिसलेक्सिया या इनमें से कोई नहीं। क्या होना चाहिए उत्तर बताइए। ओके, देखो बहुत सारे स्टूडेंट तो कह रहे हैं तनाव और बहुत सारे स्टूडेंट कह रहे हैं क्या, डिसलेक्सिया। देखिए बात क्या की जा रही है, मस्तिष्क की संरचना तथा कृत्यों में विभेद का परिणाम क्या हो सकता है। पिछड़ापन तो चलो आप लोगों को पता है कि कोई चीज में वंचित है, किसी चीज में पिछड़ा हुआ है, वो अपनी ही कक्षा के जो सामान्य बालक है उनके समान परफॉर्म नहीं कर पाता, उनसे पिछड़ जाता है, ठीक है, तो ये तो नहीं है। अब रही बात तनाव और डिसलेक्सिया की। अरे तनाव होता क्या है ये बताओ, तनाव होता क्या है? देखो जब हमारी कोई आवश्यकताएं पूरी नहीं होती है, उसके मार्ग में बाधा आ जाती है तो बगनाशा हो जाती है, ठीक है। अब कुंठा आने से आपके अंदर तनाव भी आएगा, तो ये एक अलग लॉजिक है तनाव आने का, क्योंकि आपको यहाँ पे परेशानियों से जूझना पड़ता है तब तनाव आता है। यहाँ पर बात की जा रही है मस्तिष्क की संरचना, इसमें कोई दिक्कत आ रही है, ठीक है, किसमें दिक्कत आ रही है? मस्तिष्क की संरचना में। और कृत्यों में विभेद का परिणाम डिसलेक्सिया होता है। आप लोगों ने सोचा केवल डिसलेक्सिया पठन विकार ही आएगा। देखो पठन विकार तो डेफिनेटली ये है ही, इसमें तो कोई भी दो राय नहीं है, लेकिन साथ ही साथ आप क्या देखोगे, जिसको डिसलेक्सिया की प्रॉब्लम है उसके कार्यों में विभेद पाया जाएगा। फॉर एग्जाम्पल ये हस्त कौशल में इनका जो हाथ होता है वो तंग होता है। तारे जमीन का ईशान डिसलेक्सिया का उदाहरण है। तो आपने क्या नोटिस किया, वो अपने जूते ठीक से नहीं बांध पाता था, वो अपने शर्ट के जो बटन है वो ऊपर नीचे बंद करता था, करता था ना। रीजन क्या है? देखो इनकी जो मस्तिष्क की, हम देखो पहली बात समझो, जब भी हम कोई व्यवहार करते हैं, व्यवहार का मतलब क्या होता है कि हमारे दिमाग में कोई विचार चलते हैं, उस विचारों के ऊपर हम क्रिया करते हैं, उसी को आप व्यवहार कहते हो, राइट। अब इनकी प्रॉब्लम क्या होती है, इनकी मस्तिष्क की संरचना में हो जाता है डिस्टर्बेंस। तो मस्तिष्क संरचना में अगर डिस्टर्बेंस है तो वो विचार तो कुछ और करेगा, लेकिन वो कार्य उसे अकॉर्डिंग कर नहीं पाता है, इसीलिए उसके कृत्यों में विभेद पाया जाता है, इसीलिए इसको डिसलेक्सिया कहते हैं। समझ गए हो? अब ये बच्चे उटपटांग क्यों करते हैं? सबको पता है कि भाई ये बटन है तो इसका छेद ये वाला होगा तो इसमें बटन बंद होगा, फिर भी वो नहीं कर पा रहा, क्यों? क्योंकि उसका दिमाग जो है ठीक से काम नहीं कर रहा है, तो वो ठीक से ना तो विचार कर पा रहा है, और विचार कर रहा है तो ठीक से उसको क्रियान्वित नहीं कर पा रहा है, तो उसके कृत्यों में क्या पाया जाता है? विभेद पाया जाता है। ये डिसलेक्सिया की समस्या है, तनाव की समस्या नहीं है। ओके, सी उत्तर है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। जिन बालकों की बुद्धि लब्धि डैश है, साधारणतः उन्हें मानसिक न्यूनता ग्रसित होगा ये, ठीक है, की श्रेणी में रखते हैं। सत्तर से कम, सत्तर से ऊपर, अस्सी से सौ के बीच, और इनमें से कोई नहीं।
अर्जुन आ गया, बब्बर शेर। अच्छा, रामकुमार कह रहे हैं एक बार और समझाओ। देखिए ये क्या कह रहे हैं कि कार्यों में विभेद पाया जाता है। अब कार्य करना मतलब आप व्यवहार कर रहे हो, व्यवहार का मतलब क्या होता है? आपके दिमाग में, भाई व्यवहार क्या होता है? मनुष्य शारीरिक रूप है। आपके दिमाग में पहले विचार आते हैं, उन विचारों के ऊपर, किसी विचार के ऊपर आप क्रिया करते हो, उसी को हम व्यवहार कहते हैं। अब ये क्या कह रहे हैं, डिसलेक्सिया वाले बच्चों में मानसिक जो संरचना है उनमें प्रॉब्लम होती है, तो ठीक प्रकार से वो विचार नहीं कर पाते और विचारों को वो एग्जीक्यूट भी ठीक से नहीं कर पाते हैं, इसीलिए उनके जो कृत्य हैं उनमें विभेद पाया जाता है। अभी क्लियर? उत्तर आ गया सबका सत्तर से कम। क्या बात है, किसने कहा ये भी बता दो। एक डेफिनेशन दी है मंद बुद्धि बालकों के बारे में और बताया है कि इस आईक्यू से नीचे, ठीक है, सभी क्या है, मंद बुद्धि है। ये स्टेटमेंट किसी मनोवैज्ञानिक का है, कौन है वो? सत्तर से कम तो है, बिल्कुल सही जवाब दे रहे हो आप लोग, सत्तर से कम, ठीक है। क्या लिखा है? बुद्धि लब्धि सत्तर से जो कम है उनको हम मानसिक न्यूनताग्रस्त ही मानेंगे। भाई सत्तर से जो कम है वो मंद बुद्धि की कैटेगरी में जाएंगे, वो चाहे महामूर्ख हो जाओ चाहे वो मूढ़ हो जाओ, ठीक है, वो है तो मंद के अंदर ही। तो कैटेगरी डिसाइड की गई है सेवेंटी से नीचे वाले जो है आईक्यू के, उनको हम क्या कहेंगे, ये मानसिक रूप से ग्रसित है, ठीक है, उनकी बुद्धि लब्धि थोड़ी कम है। ये स्टेटमेंट जो है टर्मन का नहीं है स्टूडेंट्स, क्रो एंड क्रो का है। क्रो एंड क्रो का स्टेटमेंट है ये, क्या कि सत्तर से कम जो है वो क्या है, मंद बुद्धि बालक है। कागलो कागलो धोख दो, अरे क्यों नाम बिगाड़ते हो? हाँ, मनोवैज्ञानिकों के नाम थोड़ी इज्जत से लिया करो भाई, कितना योगदान है इनका, और आप लोग पता नहीं किसी को क्या बना देते हो, किसी को क्या बना देते हो। चलो नेक्स्ट देखो, डैश बच्चों में अमूर्तमान प्रत्ययों को ग्रहण करने की योग्यता होती है। पिछड़े हुए प्रतिभाशाली मानसिक रूप से पिछड़े इनमें से कोई नहीं। चलो बढ़िया है, क्लास को लाइक कर दो स्टूडेंट्स एक बार। थर्ड में सभी स्टूडेंट कह रहे हैं प्रतिभाशाली, अच्छा बिल्कुल सही कहा आपने। देखो अमूर्तमान प्रत्यय का मतलब क्या हुआ यहाँ पे, वे अमूर्त समझ रहे हो, अमूर्तमान का मतलब यही है कि वो आपके दृष्टि के सामने नहीं है, ठीक है, प्रत्यक्ष नहीं है, अप्रत्यक्ष रूप से है। दूसरी बात, प्रत्यय, आप कंसेप्ट बना रहे हो किसी भी वस्तु किसी घटना के बारे में जो आपकी आंखों के सामने घटित नहीं हो रही है, उसके बारे में आप क्या बना रहे हो, कोई कंसेप्ट बना रहे हो, कोई अवधारणा बना रहे हो। फॉर एग्जाम्पल समझ लीजिए आपका एक दोस्त है, वो आपको बता रहा है कि कुछ समय पहले मेरे एक दोस्त का एक्सीडेंट हो गया था और उसकी गाड़ी से बाइक की टक्कर हो गई थी, उसकी चोट लगी थी और उसके बाद वो सारी चीजें भूल गया था, ठीक है, उसकी यहाँ निशान था या पैर में लगी थी या हाथ में लगी थी, हम बात करते हैं, ठीक है, तो वो दिमाग के अंदर ऐसे कंसेप्ट बनाएगा उस घटना के बारे में, ठीक है ना, सब चीजों को मिला करके। तो इनको करने के लिए डेफिनेटली बुद्धि तो चाहिए, क्योंकि चीजें सामने नहीं, एक तो देख के चीजें समझ जाओ, लेकिन है ही नहीं, आप सिर्फ उसको एक विजुअलाइज कर रहे हो, आप सिर्फ अमूर्त रूप से उसे सोच रहे हो और कंसेप्ट बना रहे हो। इसमें बुद्धि की भी जरूरत है और एक उच्च स्तर के चिंतन की भी आवश्यकता होती है। लेकिन ये कब होगा? जब आप बुद्धिमान होंगे, ठीक है। तो बुद्धि किसमें होती है ज्यादा? पिछड़े बालकों में, मानसिक रूप से पिछड़ों में या प्रतिभाशाली में? डेफिनेटली प्रतिभाशाली बालकों में। अब ये तो ऐसे ही पिछड़े हुए हैं, क्या बनाएंगे प्रत्यय? और मानसिक रूप वाले तो प्रत्यक्ष रूप से समझ जाए तो भी बड़ी बात है, ये अप्रत्यक्ष रूप से कैसे समझेंगे, ठीक है। चलो नेक्स्ट, नेक्स्ट इज तनाव को कम करने के अप्रत्यक्ष ढंग क्या कहलाते हैं? समस्या समाधान विधि, रक्षात्मक यांत्रिकता, व्यक्तिक विधि, इनमें से कोई नहीं। आप लोग जब reet के, 2nd GRADE के और 1st GRADE के आए हुए पेपर कर लोगे ना, मैं आपको कह रही हूँ आपकी जो गलत प्रश्न करने की टेंडेंसी है वो एकदम खत्म हो जाएगी। फिर पता है आप लोगों का एक स्तर हो जाएगा प्रश्नों को हल करने का, मनोविज्ञान का। इससे पहले तो आप पता नहीं किस किस तरीके के, किस किस लेवल के प्रश्न हल करते हो। ये जब प्रश्न कर रहे हो ना तो दिमाग में रखना पेपर ऐसा आता है। अब देख लो reet का पेपर ऐसा आएगा आप लोगों का, बस सिलेबस में तो चेंज आया है, पेपर तो स्तर तो ऐसा ही बनेगा। ओके, 2000% अर्जुन कह रहा है बी है, बी है, बी है, बी है, बिल्कुल बी है, सही बात कहा आप लोगों ने। तनाव को कम करने के लिए अप्रत्यक्ष जो ढंग बताए हैं वो फ्रायड महोदय ने बताए हैं। किसने बताए हैं? फ्रायड महोदय ने बताए हैं, ठीक है। तो उनको हम क्या कहते हैं? अप्रत्यक्ष ढंग, अप्रत्यक्ष युक्ति, रक्षात्मक यांत्रिकता, या फिर एक नाम और आता है मानसिक मनोरचनाएं। ये सब एक ही बात है, ठीक है, मानसिक मनोरचनाएं। तो इस तरीके से आपके सामने कोई भी नाम आ सकता है, ठीक है ना। ये डायरेक्ट मेथड नहीं होते हैं, इनडायरेक्ट तरीके से हमारा जो तनाव है उसको कम किया जाता है, ठीक है, क्योंकि तनाव कम करना बहुत जरूरी है। आप चाहते हो कि आप जीवित रहें, सबसे बड़ी बात आप चाहते हो आप जिंदा रहें, तो तनाव कम करना ही पड़ेगा, क्योंकि जब तनाव का स्तर बढ़ता जाता है, जब ये डिप्रेशन का रूप ले लेता है, और डिप्रेशन से जब आप एक पागलपन की हद तक पहुंच जाते हो, उसके बाद व्यक्ति क्या करे ये उस व्यक्ति को भी पता नहीं चलता है। इसीलिए तनाव को कम करना जरूरी है और ये लाजमी है कि तनाव तो जिंदगी में होना ही है, ठीक है ना। दुख तो हमेशा ही रहने हैं, सुख से कभी-कभी आते हैं और दुख से तनाव होना ही है। तो ये चीजें क्या है, ये होती ही है, इन्हें एक्सेप्ट कर लो, बस इनके तरीके ढूंढो कि ये प्रॉब्लम है तो इसको हम कैसे ठीक करें। इसीलिए हमारे पास फ्रायड महोदय ने मनोवैज्ञानिक बहुत सारी अप्रत्यक्ष युक्तियां दी है जिनका प्रयोग हम अपने जीवन में कर सकते हैं। ओके, भागचंद कह रहे हैं बिल्कुल मिलेंगे भागचंद, कोर्स भी है मनोविज्ञान का आपके अभिज्ञान ऐप के ऊपर, मात्र 530 में ऑडियो ऑडियो विजुअल तरीके से पढ़िए, उसमें नोट्स भी है, साथ ही साथ पूरा अच्छे तरीके से पढ़ाया हुआ है। आइए नेक्स्ट, निम्न में से कौन सी सामाजिक रूप से वंचित की समस्या नहीं है? ये तो इजी क्वेश्चन है। सीखने के लिए प्रेरणा का अभाव, सृजनशीलता को पोषित होने के अवसर नहीं मिलना, रहने के लिए स्वस्थ परिवेश और विद्यालय में पक्षतापूर्ण का सामना करना। सी उत्तर सभी स्टूडेंट का है, वेरी गुड। रहने के लिए स्वस्थ परिवेश, ठीक है, सामाजिक रूप से वंचित है, ठीक है भाई, समाज से वंचित है ना, समझ लो जीवन में कठिनाइयां ही कठिनाइयां झेलेगा, तो अभाव तो बहुत सारी चीजों का है, समस्याएं ही समस्याएं उसके पास है। उन समस्याओं में से एक पॉजिटिव लाइन आ रही है, रहने के लिए स्वस्थ परिवेश, ठीक है, तो ये कोई समस्या के अंदर तो आएगा नहीं, उत्तर तो हमें पता है। बाकी अभिप्रेरणा का अभाव आता है। देखो जो आदमी दबा हुआ कमजोर होता है ना, दुनिया का सिस्टम है वो सब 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 उसे दबाएंगे, वो पड़ोसी हो, परिवार वाले हो, वो चाहे स्कूल के अंदर टीचर हो या कोई भी पर्सन हो, कमजोर आदमी को सब दबाते हैं, दबाते हैं कि नहीं दबाते हैं? तो मोटिवेशन का अभाव तो उनमें पाया ही जाएगा, वो जिंदगी में दब के रहेंगे तो आत्मबल मिलेगा कहाँ से, ठीक है। सृजनशीलता को पोषित करने के अवसर नहीं मिलना, तो जो वंचित होते हैं उनको वंचित ही रखा जाता है, उन्हें ऐसे अवसर ही नहीं दिए जाते कि वो क्रिएटिव कुछ कर सके, वो तो बस बेसिक कर ले वही बड़ी बात है। विद्यालय में पक्षतापूर्ण का सामना करना, देखो एक पैसे वाले घर से कोई बच्चा होता है, मैंने देखा है ये, इवन ये मैंने खुद देखा है, जब मैं खुद स्कूल में पढ़ाती थी तो टीचर्स का बिहेवियर अलग होता है स्टूडेंट्स के पास में। जो अच्छे पैसे वाले घर के स्टूडेंट्स होते हैं उनको ज़्यादा प्रायोरिटीज दी जाती है, और जो नहीं होते हैं उनको ज़्यादा महत्व बिल्कुल भी नहीं दिया जाता है, उनको कुछ भी कह सकते हैं। मेरे साथ ऐसा कुछ केस भी हुआ था, ऐसे ही कोई अच्छे घर की लड़की थी, ठीक है, और क्लास के अंदर वो चीटिंग कर रही थी, तो मैं बहुत एक स्ट्रिक्ट टीचर हूँ, आपको शायद लगूँ ना लगूँ, पर मैं बहुत स्ट्रिक्ट टीचर हूँ, तो मैंने उसकी कॉपी ले ली थी, मैंने उससे एग्जाम देने नहीं दिया था, ये हाफ ईयरली की बात है शायद, तो मैंने एक घंटे तक उसका पेपर रोक के रखा था कि नहीं देने नहीं दिया जाएगा, और वो थोड़े से उसको लगा कि कौन रोकने टोकने वाला है, उसके बहुत वहां पे है, तो मार्क्स वार्क्स तो खैर उसे मिल गए क्योंकि अप्रोच है, बट मैंने तो वही बिहेव किया जो एक्चुअली करना चाहिए। चलो आगे बढ़ते हैं। तो ये होता है, ठीक है, ये आम बात है, इसको रोक नहीं सकते हम।